आईपिल 2022 का पहला मैच कॉलकाता नाइट राइडर्स और चन्नाई सुपर किंग्स के बीच मुंबई के वानखेडे मैदान में खेला जाएगा इस मैच में दोनों टीमें जीत के साथ सुरुवात करना चाहेंगी कॉलकाता के खिलाफ चन्नाई का रिकॉर्ड बहुत बहतर है दोनों टीमों के बीच कुल 26 मैच हुए है इनमें से 17 मैच चन्नाई के नाम रहें जबकि 8 मैच कॉलकाता ने जीती है वही एक मैच का नतीजा नहीं निकला था इस मैच में बारिष की संभावना न के बराबर है ऐसे में फैंस उमीद कर सकते हैं कि उन्हें पूरा मैच देखने को मिलेगा आईपिल के मैच में अक्सर बारिष खलन नहीं डालती है भारत में मार्श, अप्रेल और मई के महीने में बारिष की संभावना बहुत कम रहती है ऐसे में आईपिल के सभी मैचों में बारिष होने की संभावना बहुत कम है और फैन्स को पूरा मैच देखने को मौका मिलेगा वेदर.com के अनुसार 26 मार्च शनिवारगो मुंबई का तापमान दिम में लगभग 31 डिगरी सेलसियस रहेगा रात में तापमान 27 डिगरी सेलसियस तक रह सकता है पूरे मैच के दौरान आजमान साफ रहेगा बारज की संभावना सिर्फ 5 फिस्ती है दर्शकों को पूरा मैच देखने को मिलेगा रात में नमी 72 फिस्ती के आसपास रहेगी रात के समय उस गिरने की संभावना है ऐसे में बाद में गिंदबाजी करने वाली टीम को परिशानी हो सकती है इसलिए टॉस जीतने वाली टीम पहले गिंदबाजी करना पसंद करेगी वान खड़े की पीच में बल्ले बाजो को रन बनाने में आसानी होती है इस वज़े से भी पहले गिंदबाजी करने वाली टीम को फायदा मिलता है